नमस्कार लाइव सिटीज के एस्ट्रो चैनल पर आपका स्वागत हैं आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहे हैं जिसे करने के बाद आप कर्ज और मर्ज से मुप्ती पा सकते हैं यानि कि यदि आप कर्ज और मर्ज से परिशान हैं तो ये वीडियो आपके लिए हैं तो आएए वीडियो की शुरवात करते हैं कर्ज और मर्ज ये दो ऐसी चीज़े हैं जो व्यक्ति को मानसिक और शारिरिक दोनों तरह से परिशान कर देती हैं शरीर में रोग हो जाने की स्थिती ही व्यक्ति को कर्ज की ओर धकेलने लगती है। इसलिए सर्व प्रथम निरोगी काया होना आवर्शक है। कर्ज के कारण व्यक्ति को मानसिक तनाव होने लगता है। कर्ज चुकाते चुकाते व्यक्ति की आर्थिक स्थिती कमजोर होने पाई करके इससे आप छुटकारा पा सकते हैं तो चलिए जानते हैं कर्ज और रोग से छुटकारा पाने के जरूरी उपाएं यदि आप कर्ज के बोज से परिशान हो चुके हैं और तमाम प्रयासों के बाद भी कर्ज नहीं चुका पा रहे हैं तो किसी माह में शुक्ल पक्ष को पहले मंगलवार के दिन शिव मंदर जाएं और शिवलिंग पर दूद एवं जल से अभिशेक करें और मसूर की दाल अरपित करें उसके बाद वही पर बैठ कर रिण मुक्तेश्वर मंतर का कम से कम एक माला यानि की 108 बार जाप करें इससे जल्द ही कर्ज से मुक्ते मिलती है एवं जीवन में धन की आवक बढ़ती है आपको बताते हैं कि आप इस मंतर का जाप किस प्रकार कर सकते हैं ओम रिण मुक्तेश्वर महादेवाय नमह यह वो मंतर है जुसका आपको 108 बार जाप करना है यदि आपके परिवार में कोई सदस्य भयंकर रोग से पीड़त है रोग को लंबा समय हो गया है लेकिन रोगी पर दवाओं का कोई प्रभाव नहीं हो रहा है तो चांदी के एक मानिता है कि इस उपाई को करने से रोगी पर दवाओं का प्रभाव होने लगता है और वह ठीक भी होने लगता है यदि कोई व्यक्ति बहुत लंबे समय से रोग से पीड़त है तो ओम रुद्राय नमह मंतर का एक माला जाप प्रतिदिन करे इस कारे को लगतार 6 मां तक करन मानिता है कि इस अवधी के बीतने तक रोगी को रोग से मुक्ति मिलने लगती है यदि 6 मां की अवधी के बाद यह मंतर पढ़कर किसी रोगी को दिया जाए तो वह जल्दी ही स्वस्त होने लगता है उमीद है ये तमाम जानकारियां आपके बेहत काम आएंगी इसी तरह धर्म और अध्यात्म के दिम्या से जड़ी तमाम जानकारियों के लिए हमारे चानल लाइफ सिती जास्टो को सब्सक्राइब करें साथी साथ ये वीडियो पसंदाया हो तो लाइक और शेयर करना बिलकुल न भूले धन्यवाद